मत्य पर्देश की धार क्राइम की चीम और सरदार पूर पूलिस ने संयुक्त रूप से कारेवाही करते हुए जामदा भूतिया की कुख्यात पांच आरोपियों को पकड़ने में सफलता हासिल की है धार एस्पी ने प्रेसवारता में खुलासा करते हुए बताया कि ये पांच आरोपियों की योजना बना रहे थे जिसकी सुचना मुखबीर से क्राइम ब्राज के प्रभारी संतोष कुमार पांधे को मिली जिसके बार टेम ने तवरित कारेवाही करते हुए सरदार पूर्थ मेहरू उर्फ मेहर सिंग पर सतर हजार का इनाम घोशित था वहीं कैलाश महिंदर जवर सिंग और मुकेश पर भी बड़ा इनाम घोशित था यह पांचो आरोपी धार जीले के टाड़ा सरदारपूर और गंधवानी के डकैती लूट हत्या सही डकैती चोरी कई गंभीर माम में चोबी प्रक्रणों में लंबे समय से फरार चल रहे थी पूलिस ने आरोपियों से हत्यार सही चोरी की दो मोटर साइकल भी जप्त की है धार जीले का अब तक की सबसे बड़ी इनामी राशी के पांच आरोपियों को पकड़ने पर धार आइसपी निये क्राइम और पूलिस की प्रशांसा की है धार ससमधात जीतेंदर वर्माखी रिपोर्ट आज क्राइम रांज धार और सरदार पूलिस ने एक अच्छी कारवाई करते हैं पांच लोगों को गिरफतार किया है डखेती की त्यारी में इसमें जो पांच लोगों गिरफतार हुआ है इस चोरी की मोट सैकले एक मुबाईल कुल मश्रू का करीब एक लाग दस जारों पे रिकावर हुआ है और इन में महरू पे सत्तर हजार का इनाम है कैलाश पे तीस हजार का नवल पे 31 हजार का जबर सिंग पे 39,000 का और मुकेश पे 5000 का इन सभी को पुलिस ने गिरफतार किया है और इन से करीब ये करीब 14 डकैती एक हत्या तीन लूट तीन हत्या के प्रयास एक मारपीट एक चोरी एक नकभजनी कुल 24 अपराद में अभी तक फरार है और इन पर दो-तीन अपराद और पंजीबद होंगे तो करीब 27 अपराद में ये लोग फरार है इसमें एक आरोपी जो जबर सिंह है वो 95-96 से फराद है और जो बाकी अन्यारोपी है वो 14 से 17-18 से करीब दो-तीन साल से फराद है और लगातार पुलिस काम कर रहे है जो भी अपराद होता है उसको ट्रेस करने का प्यास किया जाए जाए जबीदी बैंक्वेट लाए है incredible marriage palace Rajgarana and the finest banquet hall Jyoti garden world-class catering, centrally air condition, lush green lawns, state-of-the-art lightning a perfect venue for wedding, launching and parties Rajgarana and Jyoti garden a JBD banquets enterprise ऐसे ही latest को बरे पाने के लिए bell icon को खिलिक कर हमारी चैनल को like, share and subscribe करे घन्यवाद झाल